मावे का और गिट्स का gulab jamun तो हम हमेशा बनाते हैं और बहुत अच्छा बनता है। आज पहली बार मैं सूजी के gulab jamun ट्राई की हूँ। अमेजिंग रिजल्ट निकला है, आप देख सकते हैं कितना फ्लफी और सॉफ्ट है, एकदम जूसी जूसी रस भरा। आपने ट्राई किया क्या? नहीं ट्राई किया तो एक बार ट्राई करके देखना, बहुत अच्छा लगेगा। हेलो गाइस, मैं हूँ प्रीति और Nutriveggies channal पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो बनाते हैं सूजी के gulab jamun. यहाँ पर लिया मैंने एक कप सूजी, सूजी कोई भी चलेगा। पैन में डाल लीजिए एक चम्मच घी, देसी घी ही डालना, टेस्ट बढ़िया आएगा। और पैन में इस तरीके से मैं लगा देती हूँ। अब डाल देंगे इसमें एक कप दूध। बहुत ज़्यादा दूध भी नहीं डालना है, सिर्फ एक कप दूध लेना है। और इसमें डाल देंगे फ्लेवर के लिए इलायची के दाने कुटी हुई। छिलका मैंने हटा लिया है, उसे चाशनी में डालूंगी। इसे चलाते रहें और बहुत ज़्यादा उबालिए नहीं, दूध बहुत ज़्यादा उबल जाएगा, सूजी डालेंगे तो उसमें गांठ पड़ जाएगी। तो दूध गर्म हो जाए फिर थोड़ा-थोड़ा करके इसमें सूजी को डाल दीजिए और इस तरीके से चलाते रहिए। इकट्ठे एक बार सबको नहीं डालना है, एक बार डालने से इसमें जगह-जगह लम्स पड़ जाएगा और परफेक्ट gulab jamun नहीं बन पाएगा। तो थोड़ा-थोड़ा डालिए और मिक्स करते रहिए। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आती है तो इसे आप लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना। तो इस तरीके से हिलाते हुए सूजी को हलवा की तरह बना लेना है। जब इस तरीके से अच्छे से हलवा बन जाए इसका, फिर गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और सूजी को हमें ठंडा करना है। तो ठंडा करने के लिए एक प्लेट में निकाल करके छोड़ देंगे। तो यहाँ पर मैं प्लेट में निकाल रही हूँ, इसे छोड़ दूँगी ठंडा होने के लिए। सूजी जब तक ठंडा होगा तब तक हम gulab jamun बनाने के लिए चाशनी तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक गड्ढा बर्तन, एक पतीला ले ले, उसमें डाल लीजिए 200 ग्राम शुगर, यानी कि एक कप मैंने शुगर लिया। इसमें डाल देंगे 2 कप पानी। अब डाल देंगे एक टुकड़ा नींबू का। इसे चाशनी बनने के बाद में जब हम छोड़ देते हैं तो गाढ़ा हो जाता है। नींबू डाल देंगे तो चाशनी गाढ़ी नहीं बनेगी। चीनी डिजर्व हो गया है, इसमें डाल देंगे इलायची का छिलका। मैंने दाने अंदर डाले और छिलका चाशनी के अंदर डाले। इसमें भी फ्लेवर होता है, चाशनी के अंदर निकल आएगा। अब चाशनी तैयार हो गई है, नींबू के टुकड़े को निकाल देंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। यहाँ पर सूजी भी ठंडा हो गया है, आधी चम्मच घी डाल दीजिए और हाथ में भी थोड़ा घी लगा दीजिए। अब इस तरीके से मसलिए इसे। यहाँ पर बहुत ज़्यादा टाइट हो गया सूजी, तो एक चम्मच मैंने इसमें दूध डाल दिया है, फिर से ठंडा दूध। अब इसे मसल मसल के अच्छे से गूँथ लीजिए। जैसे कि हम gulab jamun के लिए मावा का छेना का डो बनाते हैं, वैसे ही सॉफ्ट सॉफ्ट हमें सूजी का डो बना लेना है। अब यहाँ पर तैयार है, बिल्कुल सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं रुई की तरह। अब हाथ में लगा लीजिए तेल या घी और gulab jamun के जो बॉल है वो बना करके तैयार कर लीजिए। बहुत बड़ा नहीं और बहुत ज़्यादा छोटा नहीं बना रही हूँ मैं, नींबू की तरह या नींबू से हल्का सा बड़ा इस तरीके से सारे gulab jamun की गोलियाँ बना करके तैयार करके रख लीजिए। तो यहाँ पर सारे gulab jamun की गोलियाँ मैंने बना करके तैयार कर ली है। आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट बना है, चिकना चिकना क्रैक्स नहीं होना चाहिए इसमें। अब यहाँ पर कढ़ाई में मैंने तेल गर्म होने के लिए रखा है। तेल या घी में फ्राई आप कर सकते हो। तो तेल को बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं रखना, मीडियम हॉट तेल में हमें सूजी का gulab jamun डालना है। मावा का gulab jamun बनाते हैं तो हम ठंडे तेल में डालते हैं। यहाँ पर सूजी के gulab jamun है, इसलिए मैंने तेल को हल्का सा गर्म कर लिया है। और डालते डालते जल्दी से नहीं चलाना, इसे आधे मिनट के लिए छोड़ देना। जब आधा मिनट हो जाए तो इस तरीके से हिलाते हुए gulab jamun को फ्राई कर ले। तो यहाँ पर देख सकते हैं अच्छे मोटे मोटे फूलने लगे हैं, ये कलर भी चेंज होने लगा है। बहुत ज़्यादा गैस का फ्लेम फास्ट नहीं रखना, इसे मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। अब यहाँ पर कलर बहुत ही परफेक्ट आ गया है gulab jamun का, पर इस समय निकाल करके मैं चाशनी में डालूंगी तो कलर इसका हल्का हो जाएगा, इसलिए मैं थोड़ा सा इसको और फ्राई करूँगी, थोड़ा सा कलर इसमें और आने देते हैं। अब यहाँ पर और डार्क हो गया है gulab jamun, बहुत परफेक्ट कलर आया है। अब हम निकाल करके gulab jamun को चाशनी में डालेंगे। तो सबसे पहले gulab jamun को निकाल करके एक प्लेट में डाल लीजिए। जैसा कि मैंने बताया सूजी का gulab jamun है तो हल्का सा फ़र्क आएगा। मावे का gulab jamun है, गिट्स gulab jamun बनाते हैं उससे। तो यहाँ पर मैंने निकाल लिया है सारे gulab jamun को और चाशनी को चूल्हे पर रख दिया है मैंने। गैस का फ्लेम ऑन कर दिया और बिल्कुल धीमा रखा है। अब इसमें gulab jamun को डाल देंगे। एक मिनट तक गैस का फ्लेम ऐसे ही रखेंगे जलता हुआ और gulab jamun के ऊपर ढक्कन लगा करके सिर्फ एक मिनट छोड़ेंगे। एक मिनट के बाद में गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और दो घंटा इसमें छोड़ दीजिए। एक से डेढ़ घंटे में ही फूल करके ये बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो जाएगा। बिल्कुल इस तरीके से आप देख सकते हैं साइज़ में ये डबल हो गया है। एक निकाल करके दिखाती हूँ सूजी के gulab jamun हमारे कितने फ्लफी और कितने सॉफ्ट परफेक्ट बने हैं। कलर भी परफेक्ट, सॉफ्ट भी और एकदम रस भरा। अब इसे काट करके दिखाती हूँ मैं कितना परफेक्ट बना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट जूसी जूसी और टेस्टी टेस्टी हमारा gulab jamun बना है। बिल्कुल सस्ते में घर की ही चीज़ों से, सिर्फ एक कप सूजी से ये 500 ग्राम gulab jamun बन करके तैयार है। तो ये recipe अच्छी लगी ना,
कमेंट बॉक्स में अपने विचार शेयर करना आपको कैसी लगी।